लखीम चंद बहुत ही आलसी था वो कोई भी काम नहीं करता था बस दिन बर बैट पर पड़े पड़े सोता रहता था जिस बज़ा से लखीम चंद की पत्नी बहुत परिशान रहती थी और उसे उल्टा सीधा बोलती थी लेकिन उसे अपनी पत्नी की बातों का कोई भी फर्क नहीं पड़ता था एक दिन तुम कोई काम धंदा क्यों नहीं करते कब तक अपने बाप के कमाए हुए पैसों पर आराम फर्माओगे शुरू हो गया तेरा ड्रामा रोज रोज एक ही बात बोलकर मेरा दिमाग खराब करती रहती हो जाओ अपना काम करो इतना सारा पैसा पि जाएंगे तब क्या करोगे और तुम्हारे बच्चों का क्या होगा कभी सोचा है अ हमारे पास इतना पैसा है कि हमारी साथ पुष्ते बैट कर खाएंगी तू जा मेरा दिमाग मत खा इतना गय कर लख आप देजर लखी मचंद सो जाता है लुछ 노ी यह सब सुनकर गुस्ब लेकिन लखीम चंद को काम करने के लिए बोलती है लेकिन लखीम चंद कुछ भी नहीं करता है ऐसा ही करते करते दो साल बीद गए और लखीम चंद का सारा पैसा खतम हो गया एक दिन अब तो कुछ काम कर लो अब तो सारे पैसे भी खतम हो गए अब हमारे घर में खाने के लिए कुछ भी नहीं है ये बात सुनकर लखीम चंद चौंग गया और बोला ऐसे कैसे पैसे खतम हो गए मेरे पिताजी इतने सारे पैसे छोड़ कर गए थे मेरे लिए वो कहां खर्च किये तोने मैंने कोई पैसे नहीं दिये किसी को तुम्य मैं इतने दिन से कह रही हूं लेकिन तुम्हें समझ नहीं आ रहा अब सारा पैसा खत्म हो गया तो मुझे सुना रहे हो क्या सच में वो सारे पैसे खतम हो गए लखीमचन सर पे हाथ रखकर बैठ जाता है फिर सोचते हुए बोलता है मुझे माफ कर दो मैं आज सही काम करने जाऊंगा ठीक है लखीमचन काम की तलाश में चलते चलते एक जंगल में पहुंच जाता है बहुत दूर चलने की वज़ा से लखीमचन बहुत धक जाता है और आराम करने के लिए एक पेट के नीचे बैठ जाता है और थोड़ी देर में लखीमचन की आँख लग जाती है अचानक वहाँ घोड़े की आवाज आती है जिसे सुनकर लखीमचन उठ जाता है और थोड़ी दूर जाके देखता है, तो उसे जरने के पास चार लोग दिखाई देते हैं, ये देखती देखते हैं लखीम चुन्दूम की बाते सुनने के लिए जाडियों के पास छिट जाता है, उन चार लोगों में से एक व्यक्ति बोलता है, कि जाओ दूमो, मैं अभी सो लेकर आता हूँ, ये बात सुनकर वो सब वहां से चले जाते हैं, तभी वो व्यक्ति इधर उदर देखते हुए, जरने के पास जाता है, और एक जादूई मंतर बोलता है, पानी पानी खोल्डे अपनी कहानी, ये मंतर सुनते ही जरना तो अलग-अलग भागों में बन जात है, और एक सोने की गुफा बन जाती है, वो व्यक्ति गुफा के अंदर जाता है, लखिंजन भी उस व्यक्ति के पीछे-पीछे गुफा के अंदर चला जाता है, और वहां से वो व्यक्ति बहुत सारा सोना चांदी लेकर बाहर आ जाता है, और जाते हुए दोबारा मंतर ब पानी पानी खोल डे अपनी कहानी, मंत्र भूलते ही फिरसे गेट खुल जाता है, और वो वक्ती वहाँ से चला जाता है, और लखीम चन्द कुफा के अंदर ही रह जाता है, और इस वक्ती के जाते ही बोलता है, आज तो मेरी किसमत जमक उठे, अब मुझे कोई काम ने करना प और घर आकर अपनी पतनी को सारी बात बताता है ये देखो कितना सारा सोना ये सब आज के लिए ठीक है अब आप इस सोने से कोई नया काम शुरू कर दीजिए और अब उस गुफा में कभी मत जाएगा अब काम की क्या जुरूरत है अब जब ये सोना खतम होगा मैं दोबारा जाके वहाँ से ले आउंगा रीना ने लखीम चंद को समझाने की बहुत कोशिश की लेकिन वो नहीं माना वो जब सोना खतम होता गुफा में जाता और सोना ले आता ऐसा बहुत दिनों तक चलता रहा एक दिन क्यों ना मैं ऐसा करता हूँ कि ये सारा सोना एक साथ ले आउं ये सोचकर लखीम चंद गुफा में जाता है और सोना गठा करके गुफा से बाहर आने के लिए मंतर बोलता है वो इतना खुश होता है कि मंतर भूल जाता है और हर बार गलत मंतर बोलता है पानी पानी तेरी कहानी पानी पानी क्या है तेरी कहानी पानी पानी तेरी जुबानी लखीम चंद हर तरह की कोशिश करता है लेकिन वो बाहर नहीं निकल पाता वो रोते रोते एक कोने में बैट जाता है और बोलता है काश मैंने अपनी पत्नी की बात मान ली होती और लालच ना किया होता तो आज मेरे साथ ये नहीं होता लखीम चंग अपने लालच के जलते उसी गुफा में फसा रह जाता है हर रोज वो गुफा खोलने की कोशिश करता लेकिन वो हर बात नाकाम रह जाता